हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम वुमेन्स टीम की, जी हाँ दोस्तों, English women's T T twenty cup की जो मैच है थंडर वर्सेस लाइटनिंग यानी THU versus LIG के बीच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देखनी है, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, क्रिएट अ टीम पर क्लिक कर लीजिएगा और फिर क्रिएट अ टीम पर आपको क्लिक करने के बाद आप टीम बना सकेंगे। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखा दूंगा कि एडिट करके नहीं, आपको सीधे प्रीव्यू करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना है, किसको नहीं लेना, और कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों फिर से हमेशा की तरह से वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करके करते रहे। साथ ही साथ आप आप देख सकते हैं पिछले वीडियो जाकर मेरे प्रेडिक्शन अच्छे जा रहे, इतने बुरे भी नहीं जा रहे कि आप वीडियो ना देखें। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं my team पर क्लिक करके और पहली टीम का प्रीव्यू मैं आपको करा के दिखा देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे तीन कीपर है, तीन प्लेइंग इलेवन में है जो वो तीन कीपर है दोस्तों, और मैं आ, कोशिश करूंगा तीनों को तीनों टीमों में कवर करने की। जी हाँ दोस्तों, तो सबसे पहले ए क्लियर क्लियर जेज मैं इनको ले ले रहा हूँ क्योंकि इनका परफॉर्मेंस बढ़िया रहा है पिछले मैचेस की बात करें तो। और इसके बाद मेरे पास बैटिंग में तीन ऑप्शन है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एम कैली को भी मैं ले रहा हूँ, जी बॉस को ले रहा हूँ और एल हिंगम को ले रहा हूँ। तो इस तरह से ये तीन अच्छे अच्छी खासी बैटिंग कर रहे हैं दोस्तों और अच्छे फॉर्म में है, तो इन तीनों को लेना अच्छा रहेगा हमारे लिए इस टीम की अगर बात करें तो। अगर बात करें आ, मेरे पास इस बार इन आ, मतलब इन तीनों चार ऑलराउंडर्स है इस टीम में, तो जैसे कि ई लैम को ले रहा हूँ, के ब्रेसी को ले रहा हूँ, पी क्लेरी को ले रहा हूँ और एल जैक्सन को ले रहा हूँ। तो ये चारों की चारों तीनों का चारों की चारों काफ़ी अच्छी खेल रही है और इन चारों को लेना काफ़ी फायदे में रहेगा दोस्तों, इसीलिए मैं इन चारों के साथ जा रहा हूँ ताकि आपको ये चारों के चारों बैटिंग और बॉलिंग दोनों में डिपार्टमेंट में आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकती है, तो इससे हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए चार ऑलराउंडर्स के साथ मैं इस टीम में जा रहा हूँ। अगर बात करें गेंदबाजी में तो ए हार्टली को ले रहा हूँ, एस मुनरो को ले रहा हूँ और एच इमली जोन्स को ले रहा हूँ। तो यहाँ पे एक बात बताना काफ़ी ज़रूरी है दोस्तों कि इस इन तीनों टीमों में ज़्यादा चेंजेस नहीं रहेंगे, दो दो तीन तीन चार चार चेंजेस ज़रूर मैं आपको करके दिखाऊंगा, लेकिन ज़्यादा चेंजेस नहीं करूंगा क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है, उनको हम छोड़ नहीं सकते, उनको छोड़ना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो इसीलिए काफ़ी बढ़िया और बेहतर टीमें मुझे बनानी है, तो इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी टीमें बना रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कप्तान और वाइस कैप्टन की बात करें तो पहली टीम में ऑफकोर्स मैंने फिर से जनता जनार्दन के साथ ही जा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ई लैम को सबसे ज़्यादा लोगों ने परसेंटेज दिए है कैप्टन बनाने के लिए। हालांकि लास्ट मैच में उनका परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन फिर भी मैं भी उन जनता के साथ ज़रूर जाऊँगा और के बेर्स को इस टीम का वाइस कैप्टन के बेर्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, दोनों को दोनों अच्छी खेलती है और काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेलती है, तो इसीलिए इनका अभी तक का परफॉर्मेंस ओवरऑल अगर देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया रहा है। तो इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि सोचिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया और अगर हम नहीं बनाते तो हमें अगर ये दोनों फिर से अच्छा परफॉर्मेंस करती है तो काफ़ी नुकसानदेह हो सकता है। इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन आना बनाना थोड़ा ज़रूरी है। तो ऑफकोर्स इस टीम को मैं आपको ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर सजेस्ट करूंगा दोस्तों, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम है ये और स्मॉल लीग के लिए भी बेस्ट टीम है दोस्तों। लेकिन अगर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग करनी है या जीतनी है आपको ग्रैंड लीग, तो इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ज़रूरी है। और अगर आप चाहे तो दोनों लीगों के लिए भी ये टीम यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं और दूसरी जो टीम बनाई है वो थोड़ी और भी हटके बनी है। यहाँ पे देख सकते हैं ई थ्रिकलैंड को मैंने इस टीम में लिया है एज अ विकेट कीपर। जैसे कि आपको बताया था कि तीन कीपर है तो तीनों को मैं आ, सोच रहा हूँ कि एक एक टीम में ज़रूर ले लूँ। अगर बात करें बैटिंग की तो देख सकते हैं एम कैली को फिर से ले रहा हूँ मैं इस टीम में, अच्छी खेल रही है दोस्तों ये भी। जी बॉर्सी को भी इस टीम में ले रहा हूँ, डी कॉलिंस को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। पिछली टीम में मैं इनको नहीं ले पाया था, इस टीम में मैं ज़रूर उनको ले लूँगा। तो ये तीनों भी बैटिंग अच्छी कर रही है और अच्छी खेल रहे हैं, तो इन तीनों को लेना काफ़ी फ़ायदेमंद हमें साबित हो सकता है। हाँ, अगर बात करें तो मैं यहाँ पे ऑलराउंडर्स में एक ऑलराउंडर कम कर रहा हूँ, ई लैम को ले रहा हूँ, बी केरसी को, माफ की जगह के बेरसी को ले रहा हूँ और पी क्लेरिक को हम नहीं छोड़ सकते। ये काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रही है और काफ़ी मतलब कंसिस्टेंसी है इनके खेलने में, तो इसीलिए इन इसको इनको हम नहीं छोड़ सकते। ये अच्छी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकती है। तो अगर बात करें गेंदबाजी की तो जैसे कि मैंने एक ऑलराउंडर किया कम किया है तो हमारे पास एक गेंदबाज एक्स्ट्रा होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ए हार्टली को ले रहा हूँ, एस मुनरो को ले रहा हूँ, पी ग्राहम को ले रहा हूँ और एच इमली जोन्स तो हमारे पास ऑफकोर्स रहने ही वाली है, क्योंकि इनकी भी कंसिस्टेंसी और इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेटर रहा है, तो इनको भी छोड़ना थोड़ा रिस्की है, इसीलिए मैं इनको कहीं भी नहीं छोड़ूंगा दोस्तों।
उल्टा आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं उनके साथ जा रहा हूँ एज अ कैप्टन। जी हाँ दोस्तों, एच इमली जोन्स को मैं कैप्टन बना रहा हूँ तो ए हार्टली को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर लेती है दोस्तों और अच्छी खासी गेंदबाजी कर रही है और इस सीरीज़ में भी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इन दोनों का, तो आपको काफ़ी फ़ायदे में करा के दे सकती है। दोनों की दोनों अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेटें निकाल रही है और आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकती है। तो इसीलिए इन दोनों के साथ जा रहा हूँ एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। ऑफकोर्स दोस्तों मैं इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए इस टीम को नहीं मतलब सजेस्ट करूँगा स्मॉल लीग के लिए, लेकिन ज़्यादा अगर आप एक ही लीग लगाते हैं तो इसे सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। हाँ, अगर आप दो लीग लगाते हैं तो फिर आप इसे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों पर लगा सकते हैं, वरना आप एक लीग लगाना चाहे तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा। काफ़ी बेहतर टीम है, ग्रैंड लीग जिता सकती है। थोड़ा हटके टीम भी बनाई है और थोड़ी हटके कैप्टन और वाइस कैप्टन भी मैंने डिसाइड किए हैं। हाँ, परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, लेकिन काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने इन पर भरोसा जताया एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एच इमली जोन्स को कैप्टन और ए हार्टले को वाइस कैप्टन मैंने बनाया। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बेस्ट है दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज करते हैं। और तीसरी और आखिरी टीम हमें देख लेनी है मैंने किस तरह से बनाई है। यहाँ पे भी काफ़ी अच्छे अच्छे चेंजेस मैंने किए हैं दोस्तों। फिर से आप देख रहे हैं तो तीनों कीपर में से मैंने तीसरी जो एस बेरसी है इस इनको ले लिया है यहाँ पर इस टीम में। आ, तीनों टीमों में मैंने अलग-अलग कीपर्स लिए। अगर आप चाहे तो एक ऐसी भी टीम बना सकते हैं जिनमें तीनों कीपर को शामिल करेंगे, लेकिन वो टीम बनाना काफ़ी मुश्किल होने वाला है क्योंकि काफ़ी अच्छे बैट्समैन यहाँ पे ऑलराउंडर्स है, यहाँ पे गेंदबाज है, जिनमें से आपको डिसाइड कर पाना कि किसे छोड़े और किसे ले, ये काफ़ी मुश्किल है। तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा तीनों कीपर के साथ बनाना टीम थोड़ी मुश्किल है। अगर बात करें बैटिंग की तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने पहली टीम में चार ऑलराउंडर्स लिए थे, दूसरी टीम में चार गेंदबाज लिए थे, इस बार मैं चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। जैसे कि एम केली को तो रह, रहने ही देंगे हम, ये तो काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेलती है। वही अगर बात करें तो जी बॉसी को भी इस टीम में ले रहा हूँ, एल हिंगम को भी ले रहा हूँ, बी हार्मर, हार्मर को भी इस टीम में मैं शामिल कर रहा हूँ। ये चारों के चारों अच्छी खासी बैटिंग कर सकती है दोस्तों, तो आप इन चारों को अगर साथ में लेंगे तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत जाए इनकी वजह से या अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर करें ग्रैंड लीग में। तो इसीलिए इस इस कॉम्बिनेशन में मैं चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। अगर बात करें तो तीन ऑलराउंडर कौन सी है मेरे पास, तो आप देख सकते हैं ई लैम को ले रहा हूँ, के बेरसी को ले रहा हूँ और पी क्लेरी को ले रहा हूँ। पी क्लेरी को मैं कहीं भी नहीं छोड़ूंगा दोस्तों, थोड़ा रिस्की साबित हो जाएगा अगर इनको छोड़ना है तो आप भी इनको ज़रूर हम हर टीम में लेने की कोशिश कीजिएगा। अगर बात करते हैं गेंदबाजी तो एस स्टोन, जी हाँ दोस्तों, इनका परफॉर्मेंस काफ़ी डाउन रहा है पूरी सीरीज में अभी तक, लेकिन मुझे लगता है एक टीम में इनको ली, ले लीजिएगा, क्योंकि अगर सोचिए दोस्तों ये प्लेयर काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर लेती है। लेकिन हाँ, इस सीरीज में इनका परफॉर्मेंस डाउन जरूर आया, लेकिन प्लेयर अच्छे होने की वजह से एक टीम में ज़रूर रखिएगा दोस्तों। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे तो आज आपका ये टर्म कार्ड साबित हो सकती है, ये आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है, आपको अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है। इसीलिए मैंने इस टीम में उनको ले लिया है। उसके अलावा भी ए हार्टली और एच इमली जोन्स को तो मैं हर टीम में ले ही रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इमली जोन्स तो मेरे पास हर टीम में है। तो कुल मिला के ये टीम भी अच्छी खासी बनी है, लेकिन दोस्तों मैं इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा। थोड़ा रिस्की मैंने चांसेस लिए हैं तो इसीलिए यहाँ पे ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। हाँ, अगर फिर भी आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा, मैं ये आपको बता देता हूँ। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आप देख ही पा रहे पी क्लेरी को अभी तक काफ़ी कम लोगों ने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों, क्योंकि पता इसका रीज़न तो मुझे पता नहीं, लेकिन काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है, दाव लगाया, लेकिन मैं इनको ज़रूर कैप्टन बनाऊंगा ताकि अगर ये फिर से, जी हाँ दोस्तों, इनकी कंसिस्टेंसी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी बेहतर रही है और ये अगर फिर से अपनी कंसिस्टेंसी को जारी रखती है तो आज ये भी आपको ग्रैंड लीग जिताने में काफ़ी हेल्पफुल होगा दोस्तों। इसीलिए मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ, तो एच इमली जोन्स को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो ए हार्टली को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं या किसी और को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाऊंगा। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बेहतर बनी है और आपको आपको इस टीम को मैं फिर से बता दूं ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। इस टीम को भी क्लोज करते हैं और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको कुछ भी चेंजेस करने हैं या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी सहमत नहीं है तो आप तीनों टीमों में चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।